सब्सक्राइब करने के बाद घंटा बचाएं ताकि आप तूसरा अपडेट हेलो दोस्तो आज हम आपको सिकाने वाले हैं पीछे का कॉलर वाला डिजाइन वाला गला जिसके लिए हमने के बुकरम का पीस लिया है उस बुकरम के पीस की चोड़ाई है 8 इंच मलबी 4 इंच इसको जह हम ओपन करेंगे तो यह आठ इंच हो जाएगी और यहां से इसकी लंबाई हमने नैक की रखना है साड़े छेंच शाड़े छेंच इंच इगले की लंबाई रहने वाद में हमें डि तो मैं इसमें आपको बोल के बता रहा हूँ कि कुछ डिजाइन इस तरह का हमें अपने चौक से इस तरह का डिजाइन एक बतारना है और इसको बुकरम के एक पीस पे इस तरह से आप कट कर लेंगे इसको पौन इंच का मारदन छोड़ते हुए इस तरह से आप काट लेंगे काटने के बाद में जो यह हमारा बुकरम का पीस है वो कुछ इस तरह दिखेगा यह आप देख लीजिए कुछ इस तरह हुआ है आप चाहें तो इसको गोल शेप भी दे सकते हैं और आप चाहें तो इस तरह काट सकते हैं हमने इस पर सिलाई लगा लिए अब हम इसको आदा इंच के मारदन से इसको इस तरह कट कर लेंगे पर इस पर इस तरह से लोटके सिलाई लगा लेंगे कुछ इस प्रकार इस तरह से लग चुकी है जो हमारे कपड़ा है बढ़ती इसको हम कट कर लेंगे इस तरह से और कट करने गवाद इसको डबल इस तरह करके यह एक कुटका मार देंगे इस तरह अब यह हमारी कुर्टी की बैक साइड है जिसको हमने डेर इंच गोलाई कट कर रखी है और इसको हमें इसके बीच में भी एक ऐसे सेंटर मिलागे और एक कट मार लेंगे उस कट से इस कट पे और इस कट को मिला के इस तरह बीच में सिलाई मार के इसको रोक देंगे बीच का सेंटर द्यान से मिला लें और इस सिलाई लगा देंगे दागा कटरने के बार बुकरम की नीचे नीचे जड़ में सिलाई लगाना है कुछ इस तरह है यह हमारी सिलाई लग चुकी है सिलाई लगाने के बाद में हमें इसको इतना इतना मार दन दे के इसको कट करके और यहां गोलाईयों पर कट मार लेना है हमने कपड़ा कट कर लिया कट करने बाद में इसमें गोलाईयों पर इस तरह से एक कट मार ली है अब इसको हमें इस तरह से सीधा कर रहा है इस तरह से हमें लग की सिलाई लगाने है हमने के इसमें सिलाई लगा लिए लपकी सिलाई लगाने के बाद में जो यह चीज है हमारी इसको हम सिलाई लगाते और आपस में इस तरह से जोड लेंगा अब इसको जोड़ने के बाद हमने यह सामने का गलत तयार कर रहा हुआ है वह इसके हम यहां से टीक इसकी जोड़के बात तो कालर बनाते हैं यह हमने टीक इसकी जोड़ लिए टीक जोड़ने के बाद में अब हमें अपना कालर तयार करना है हमने एक बुकरम का यह पीस लिया है उस पीस की लंबा ही है लगभग 11 इंच चाड़ा 11 भी ले सकते हैं आप फिर इसको इस तरह से आप फोल्ड करके और खरीम इसकी चौड़ाई जो है वह चौड़ाई लेना है आपको एक इंच एक सूथ उसके बाद में आपको इस तरह से इसको गोलाई कर लेना है यह गोलाई हो गई हमारी कालर की लंबाई इस टेंप पूरी 11 इंच है यह देख सकते हैं 11 इंच लंबाई है यह और एक इंच एक सूथ चौड़ा है अब इसको हम इस कप्ले पर आप चाहें तो इस पर प्रेसर चुपका भी सकते हैं आप चाहें तो प्रेश तो चुपका सकते हैं और यहां से फिर लगा आपने पर यहां प्रेल के लगाने के बाद में यह जो बढ़ती कप्डा आप इसको कट करने के बाद में आप सिसको ऐसे फोल्ड करके और यहां पर बुकरम की जड़ में लगा किये वल यहां से और यहां गोलाई तक गोलाई से थोड़ा ज्यादा ले ले लिए हलका सा गोलाई पे मत्रोखना बना है नौक बन जाएगी इसी तरह आपको इस गोलाई पे शिलाई लगाना है कर लिया कट करने बाद इसको हम इस तरहां से सीधा करने के बाद यहां से नाफून मार के इस तरहां चाहें तो आप प्रेस से इसको सही कर सकते हैं और फिर इसको हम एक पैर का मार्जन देके कपड़ा कर लेंगे मतलब एक पैर का मार्जन नाफको यहां से एक पैर का मार्जन छोड़णा है तो पेर इसको पीच में सेपों पीच में कट कर देना थंगे कुटका मानने के बाद में अब हम अपने कुट की उठाएंगे अब हमने जो यह हमारा सामने का गला है यह आप इस तरह से देख लीजिए यह हमारा सामने का गला है जिसकी लंबा ही गले की हमने रखी है सामने गले की साड़े चेंज तो हमसको पीछे वाले पर यहाँ का इस को अपने कृटके को तक रहें तो हुग पीच में रखेंगे और आदा कालर आधा कालर इदर को सिलाई लगाएंगे कुछ इस तरहां इस तरहां इस तरहां सिलाई लगा दिए यहां से धागा कट करने के बाद आपका यह आदा कॉलर कम्पलीट है अब आदा कॉलर हम इसको इधर से घुमा के इस तरहां से और आदा कॉलर हम इधर को चड़ाएंगे जो हमने आपको बताया था उसको इस तरहां से यह अब कच्छा हो चुगा है कच्छा करने का बाद में इसको हम यहां से पलटेंगे पलेटने के बाद में जो हमारा यह सीधर इसको अंदर मारजन इस तरह से करके और यहां से हम सिलाई लगाते हैं एक सिलाए अगद में इसको पूरी एक सिलाय में इस शबाए में इसको पूरी एक सिलाई में इसको चड़ादे ने इस तरहा हम नेखाकरा लिया गॉलर हमारा कमुप्लेट है हैww मतलब किसी कशुमर का नहीं है framework ओपीस हमने बना के आपको द्खाया है आप आपको निसके पीछे अगला दिखाते हैं कि काईसा यह लग गया है मैं ये हमारे पीछ अगला है यह कॉलर है तो notification सबसे पहले आपको मिल सके